यस हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम सिक्स्थ क्लास के चैप्टर सिक्स की Exercise को रिवाइज़ करेंगे। बच्चों, जो सिक्स्थ चैप्टर है वो है चेंज अराउंड अस। इसके अंदर हम चेंजेस के बारे में डिस्कस करेंगे कि दो टाइप के चेंज होते हैं, एक वो जिन्हें हम रिवर्स कर सकते हैं और एक वो जिन्हें हम रिवर्स नहीं कर सकते। तो स्टूडेंट, एक चेंज को तो हम फिज़िकल चेंज बोलेंगे, जबकि एक चेंज को हम केमिकल चेंज भी बोलेंगे। अब फिज़िकल चेंज में भी रिवर्सिबल चेंज है और इरिवर्सिबल चेंज भी है, और केमिकल चेंजेस में भी रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल चेंजेस है। स्टूडेंट, ये जो चैप्टर सिक्स है इसकी Exercise का क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसे हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो इसका फर्स्ट है the sawing of a piece of wood, क्या हम इसे रिवर्स कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो स्टूडेंट, एक बार हमने लकड़ी को काट दिया तो हम दोबारा से वैसे ही जो वुड है नहीं ऑब्टेन कर सकते, तो हम इसमें नो लिखेंगे बच्चों। जबकि नेक्स्ट है the melting of ice candy, कि जो आइस कैंडी है एक बार मेल्ट होने के बाद हम दोबारा से उसे फ्रीज़ कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, इस चेंज को हम रिवर्स कर सकते हैं, तो यहाँ हम यस लिखेंगे। दूसरा, डिसॉल्विंग शुगर इन वाटर, कि हम जो शुगर जो डिज़ोल्व हो गई पानी के अंदर उसे दोबारा से ऑब्टेन कर सकते हैं, तो स्टूडेंट इसमें भी हम यस लिखेंगे। जबकि फोर्थ है द कुकिंग ऑफ फूड, कि एक बार जो खाना पक गया उसके बाद दोबारा हम उसे रिवर्स नहीं कर सकते, तो ये बिल्कुल सही है, ये इरिवर्सिबल चेंज है, तो यहाँ हम नो लिखेंगे कि हम एक बार खाने को कुक करने के बाद दोबारा से उसे रिवर्स नहीं कर सकते। राइपनिंग ऑफ अ मैंगो, एक बार जो आम का आम है वो पक गया, दोबारा से वो कच्चा नहीं बन सकता, तो ये स्टेटमेंट भी को भी हम रिवर्स नहीं कर सकते। नेक्स्ट है सोरिंग ऑफ मिल्क, बच्चों गर्मी के कारण कई बार जो दूध है वो खट्टा हो जाता है, तो उससे दोबारा से दोबारा हम उस चेंज को रिवर्स नहीं कर सकते, तो इस स्टेटमेंट में भी हम नो ही लिखेंगे। तो ओके स्टूडेंट, यही चैप्टर सिक्स की Exercise थी, हमने इसे कंप्लीट किया। Okay bye students.